Hi everyone, Bihar paramedical counselling 2023 PM और पीएमएम वाले स्टूडेंट को कैसे करना है, तो आइए इस वीडियो में हम आपको काउंसलिंग यानी चॉइस फिलिंग से लेकर प्रिंट तक कैसे करना है सभी चीज़ों को हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे, वो भी मोबाइल से, जिससे कि आप अपने घर बैठे अपना काउंसलिंग खुद से कर सकते हैं। तो काउंसलिंग करने के लिए सबसे पहले आपको bcece का ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा, जो कि आपको गूगल में जाना है और bcece type करना है। फर्स्ट लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना है, अपने मोबाइल को डेस्कटॉप मोड पर कर लेना है। तो डेस्कटॉप मोड आप लोग कैसे करेंगे, ये जो थ्री लाइन है इस पर आप लोग को क्लिक कर लेना है और नीचे की ओर जो है एक डेस्कटॉप साइट दिखेगा जो कि इस प्रकार से, तो इसको आपको टिक कर लेना है जो कि मेरा किया हुआ है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आ जाना है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में, जहाँ की आपको दिखेगा online counselling portal DCECE PMM, यानी कि ये मैट्रिक लेवल वाले का है और जो इंटर लेवल वाले हैं, जो पीएम वाले हैं तो ये है। तो आज हम आपको इंटर लेवल वाला बताएंगे और सेम प्रोसेस होगा मैट्रिक वाले का। तो सेकेंड वाले पर हम क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से ओपन होकर आएगा और तो आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। यहाँ पर जो कंडी कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड है, इसमें जो सेकेंड लिंक है इस पर आपको क्लिक करना है, जो कि लिखा गया है click here for registration and choice filling of Bihar paramedical counselling 2023। तो इस पर आप जैसा ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर से इस प्रकार से ओपन होकर आएगा। तो आपको नीचे की ओर आना है और यहाँ पर जो न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन है इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जब आप लोग एक बार रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो फिर से अगर लॉगिन करना होता है तो फिर आपको यहाँ पर रोल नंबर भरकर, पासवर्ड भरकर, ये कैप्चा भरकर लॉगिन या यानी कि साइन इन कर सकते हैं। तो हम पहली बार कर रहे हैं तो न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आपको कुछ टर्म एंड कंडीशन है, तो इसको आपको I agree पर क्लिक कर लेना है। तो फिर आपके सामने जो है आपका रजिस्ट्रेशन करने का ये ओपन होता है, जहाँ कि आपको यहाँ पर रोल नंबर भरना है, यहाँ पर कैंडिडेट्स का नाम भरना है, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ बर्थ भरना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पर आपका पहले डेट सेलेक्ट कर लेना है, फिर आपको यहाँ पर मंथ सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका मंथ है यहाँ से आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं, और जो भी आपका ईयर है आप लोग यहाँ से जो है सेलेक्ट कर सकते हैं इस प्रकार से। और फिर यहाँ पर आपको ये कैप्चा जो दिख रहा है इसको आपको भर कर सबमिट के बटन पर क्लिक करते हैं, क्लिक करना है। तो चलिए रोल नंबर और कैंडिडेट इनका हम भरते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर अभी आप देख पा रहे होंगे इनका हम सारी चीज़ भर लिए हैं। अब सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही सबमिट के बटन पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से ओपन होकर आ जाएगा, जहां कि आपको पासवर्ड क्रिएट करना है, जो कि यहाँ पर आपका पासवर्ड जो है क्रिएट करना है, फिर वही पासवर्ड को आपको कंफर्म करना है। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर शो हो जाएगा, यहाँ पर आपका ईमेल शो हो जाएगा और यही कंफर्म कर कर आपको जो ये कैप्चा है इसको भरना है। तो पासवर्ड कैसे जो बनाना है, जैसे किसी का नाम है, जैसे कि किसी का नाम है पूजा, तो वो बड़ा लिखेगी पू और इस प्रकार से जा, इस प्रकार से। उसके बाद एक स्पेशल जो की है जिसको कि एट द रेट आप ले सकते हैं, उसके बाद वन टू थ्री फोर, इस प्रकार से जो है अपना पासवर्ड क्रिएट करना है। तो चलिए इनका पासवर्ड क्रिएट करते हैं।
तो जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे इनका हम पासवर्ड क्रिएट कर लिए हैं और कैप्चा भी भर लिए हैं। फिर देखिए यहाँ पर लिखा गया है फाइनल सबमिट फॉर रजिस्ट्रेशन, तो इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। तो फाइनल सबमिट पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके आपसे जो है एस का जो है परमिशन मांगेगा, तो इसको आपको यस कर लेना है। फिर जो है आपके सामने इस प्रकार से ओपन होकर आ जाएगा, जहां कि आपको यहां पर दिखाएगा टोटल अवेलेबल चॉइस, यानी कि इनके लिए जो है अवेलेबल चॉइस है वो 209 कॉलेज है। तो इसमें सरकारी और जो है प्राइवेट दोनों होगा। तो कैसे आपको सरकारी और प्राइवेट को जो है अलग करना है वो सारी चीज़ों को हम इस वीडियो में बताएंगे। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जो, जो न्यू आपको दिख रहा है चूज फीलिंग यानी सॉरी चॉइस फिलिंग है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। तो फिर से यहाँ पर जो है पासवर्ड इंटर के करने के लिए बोल रहा है, जो अभी आप पासवर्ड क्रिएट किए हैं वही पासवर्ड आपको यहाँ पर इंटर करना है। तो एक चीज़ यहाँ पर आप लोग गौर करिएगा कि आपका यहाँ पर टाइमिंग चलता है, यानी 20 मिनट के अंदर अंदर जो है आपको जो है कॉलेज अपना सेलेक्ट कर लेना है। तो कॉलेज सेलेक्ट करने से पहले सबसे पहले आपको जो मेन जो काम जो बच्चे नहीं करते हैं वो करना है, जो कि बाद में जो पूछते हैं कि सर प्राइवेट मेरा कॉलेज मिला है या फिर सरकारी मिला है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर क्लिक करना है जो कि इंस्टीट्यूट टाइप है। तो यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने प्राइवेट और स्टेट गवर्नमेंट आएगा। तो आपको स्टेट गवर्नमेंट पर सेलेक्ट करना है, क्योंकि आप सभी बच्चे को जो चाहिए है वो सरकारी कॉलेज चाहिए है। फिर देखिए आपको यहाँ पर जो है इंस्टीट्यूट में आपको नहीं चुनना है, क्योंकि आप बार-बार कितना इंस्टीट्यूट का नाम आप लोग जो है सर्च करिएगा। आपको जो है यहाँ पर प्रोग्राम में जो है आप जो भी कोर्स चाहते हैं, जैसे कि किन्हीं किन्हीं का चाहत रहता है कि हम जो है ए एन एम करें या फिर जी एन एम ही सिर्फ करें या फिर लैब टेक्नीशियन करें, ओ टी असिस्टेंट करें, तो इस प्रकार से जो है आपको यहाँ पर जो है अपना चुन लेना है। जैसे कि इनका जो है अवेलेबल चॉइस सिर्फ ए एन एम या फिर डिप्लोमा इन फार्मेसी है, तो इनके लिए सिर्फ दो ही कोर्स है। और जो बायो बायो से रहते हैं इंटर, उनके लिए A N M, G N M, lab technician, O T assistant, तो बहुत बहुत प्रकार का यहाँ पर जो है शो होगा। तो अगर आप लोग जो है यहाँ पर सेलेक्ट नहीं करते हैं तो सारी कॉलेज को जो है यहाँ पर देखिए मिक्स में शो होगा, जो कि आपको पता नहीं चलेगा कि जो है कौन ए एन एम के लिए कौन जी एन एम के लिए। तो इनको जो है सिर्फ ए एन एम वाले कॉलेज चाहिए, तो ए एन एम पर हम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो जैसे ही आप सेलेक्ट कर लेंगे तो आपके सामने जो है जो भी ए एन एम वाला कॉलेज रहेगा वही सब जो है यहाँ पर खुलेगा। तो चलिए देखिए यहाँ पर जो भी जो भी कॉलेज है, जैसे कि हमको ये फर्स्ट वाला कॉलेज सेलेक्ट कर लेना है, तो इस प्रकार से ऐड करेंगे तो आपको जो है यहाँ पर जो है वो कॉलेज आ जाएगा। फिर अब अगर आपको इसको रिमूव करना है, गलती से सेलेक्ट कर लें तो इसको जो है यहाँ पर ओके करेंगे तो ये हट भी जाएगा। तो चलिए इसी प्रकार से जो है इनका सारे कॉलेज को हम सेलेक्ट करते हैं।
एक चीज़ और आप लोग गौर और गौर करिएगा, मैं यानी कि जो भी इनका जो है ए एन एम कॉलेज जितना संख्या में है, आप लोग यहाँ पर संख्या भी देख सकते हैं, यानी कि तिहत्तर कॉलेज ही है जो कि ए एन एम कॉलेज है। तो ये भी चीज़ आप लोग यहाँ पर गौर करिएगा। तो इसी प्रकार से आपको अपना कॉलेज चुन लेना है, जो कि देखिए इनका हम जो है ट्वेंटी सेवन कॉलेज चुने हैं, क्योंकि इनका जो है रैंक बहुत ही अच्छा है, तो ज़्यादा कॉलेज हम सेलेक्ट नहीं किए हैं। और इनका जो है अभी भी देखिए यहाँ पर देख सकते हैं कितना कॉलेज देखिए इनका बचा हुआ है। तो जिनका जो है अच्छा रैंक नहीं है उनको क्या करना है कि बहुत ज़्यादा कॉलेज यानी कि पूरे पूरी कॉलेज आपको चुन लेना है। अभी अभी यहाँ पर देख सकते हैं फोर्टी सिक्स कॉलेज जो है बच गया है, ट्वेंटी सेवन ही हम चुने हैं। तो इनका बहुत अच्छा रैंक है, तो अच्छा अच्छा कॉलेज जो भी है हम इनका जो है चुन लिए हैं। तो कॉलेज चुनने के बाद अगर आपको लगता है जैसे कि अगर ये जो इक्कीस नंबर वाला कॉलेज है, ये आपको लगता है नहीं कि हमको बीस में होना चाहिए, ये जो ए एन एम जो वेस्ट चंपारण है इसको लगता है कि हमको बीस नंबर में होना चाहिए, तो यहीं पर देखिए आपको अप का जो है ऑप्शन मिलता है और, और इसी के बाद में जो है डाउन का भी ऑप्शन मिलता है। तो हमको बीस नंबर में करना है तो अप पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए अभी ये जो है बीस नंबर में देखिए शो हो रहा है, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं वेस्ट चंपारण। अगर हमको इसको नहीं, पहले ही ठीक था तो इसको हम डाउन कर लेंगे तो वो नीचे हो जाएगा। तो जितना बार आप करेंगे तो आप इसको वन नंबर में भी अप कर करके ले जा सकते हैं। तो चलिए सारी कॉलेज चुनने के बाद आपको क्या करना है, सेव एंड कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करना है। तो चलिए इस पर हम क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे आपसे ओके का परमिशन मांगेगा, तो ओके का परमिशन दे देना है। तो देखिए यहाँ पर शो कर रहा है कि आपका जो है ट्वेंटी सेवन कॉलेज जो है सेव हो चुका है, जो कि इतना बजे है, सारा कुछ आप टाइम देख सकते हैं। तो इसे आपको कट कर देना है और आगे जो है आपको इस पर क्लिक कर लेना है, जो कि यहाँ पर लिखा गया है save and go to home, तो इस पर आपको क्लिक करना है। तो इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको जो है होम पेज पर लेकर चल आ जाएगा, जो कि यहाँ पर लिखा गया है कि आप जो है ट्वेंटी सेवन कॉलेज चुने हैं, आपका जो है अन अनफिल्ड जो है अभी भी एक सौ बेरासी कॉलेज सरकारी प्राइवेट मिलाकर जो है बचा हुआ है। तो हमें ज़्यादा कॉलेज नहीं चुनना था तो हम ट्वेंटी सेवन ही चुने हैं। अब हमको क्या करना है कि ये जो है चॉइस को उसको लॉक करना है, तभी आपका जो है प्रिंट होगा। तो देखिए यहाँ पर लिखा गया है चॉइस लॉकिंग, तो इसी पर आपको क्लिक करना है, ये इस पर। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से ओपन होकर आ गया, जहां कि आप देख सकते हैं प्राइवेट इंस्टीट्यूट में जीरो है। यहां से भी आप देख सकते हैं कि आप गलती से प्राइवेट जो है इंस्टीट्यूट तो सेलेक्ट नहीं किए हैं, तो देखिए जीरो है। सभी देखिए स्टेट गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट है जो कि ट्वेंटी सेवन है। तो इसी पर जो है आपको अब क्लिक करना है, जो कि यहाँ पर लिखा गया है I agree my lock choice, तो इस पर जो है आपको क्लिक कर लेना है। उससे पहले आप लोग देख सकते हैं अपना जो जो कॉलेज जो है यहाँ <clears throat> जो जो सेलेक्ट किए हैं। तो चलिए I agree lock my choice पर हम क्लिक करते हैं। तो अब आपसे देखिए यहाँ पर इंटर योर पासवर्ड, जो अभी आप पासवर्ड जो क्रिएट किए हैं वही पासवर्ड को यहाँ पर डालना है और उसके बाद जो है आपका जो है ओटीपी मांगा जाएगा। तो आगे प्रोसेस हम दिखाते हैं। तो फिर से यहाँ पर ओके आपको दे देना है। जैसे आप पासवर्ड देंगे तो फिर से देखिए यहाँ पर आपसे पूछेगा कि क्या आप सबमिट करना चाहते हैं, तो हाँ यहाँ पर आपको ओके दे देना है। और आगे का प्रोसेस यहाँ पर देख सकते हैं कि एक ओटीपी जो सेंड किया जाएगा तो आप अपना मोबाइल नंबर या फिर ईमेल पर मंगवा सकते हैं, जो कि आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपसे जो है इस प्रकार से ऑप्शन आएगा कि क्या आप रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर मंगवाना चाहते हैं या फिर ईमेल पर। तो मोबाइल नंबर ही हम सेलेक्ट कर लेते हैं। अब आपको यहाँ पर सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपका लास्ट मोबाइल नंबर का जो संख्या है वो आपको तीन दिखेगा, जो आप लोग जो है फॉर्म भरते समय दिए थे, तो उनका जो है चला गया होगा। तो चलिए ओटीपी हम भर लेते हैं। तो इस प्रकार से आपका चॉइस लॉक हो जाता है। और अब देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है जहाँ की प्रिंट लॉक्ड चॉइस, तो अब जो है प्रिंट कर कर आपको रख लेना है। तो चलिए इस पर हम क्लिक करते हैं। तो जब तक आप जो है चॉइस को लॉक नहीं करते हैं तब तक जो है आप प्रिंट नहीं कर सकते हैं। तो जैसे ही देखिए लॉक के प्रिंट का ऑप्शन आ गया तो आपको नीचे की ओर आना है स्क्रॉल करते हुए, जो कि जो है सारे यहाँ पर कॉलेज आपका जो है सेलेक्ट होगा। तो देखिए नीचे में लिखा गया है डाउनलोड और लॉक्ड चॉइस लेटर, तो इसी पर आपको क्लिक कर लेना है। देखिए तो इस प्रकार से जो है आपका डाउनलोड होकर आ जाएगा। तो इस प्रकार से जो है आपका पूरी प्रक्रिया जो है पूर्ण हो जाता है। तो यानी कि आप जो है अपना जो है चॉइस फिलिंग कर लिए हैं। जैसा कि आप लोग देखे थे 27 कॉलेज हम चुने थे तो 27 यहाँ पर शो हो रहा है। अब आपको इंतज़ार करना है first round seat allotment result का। तो आशा करते हैं आप सभी को हम बहुत अच्छी तरह से समझाने का कोशिश किए और एक एक चीज़ हमको बता हम आपको बताने का कोशिश किए। तो ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा तो आप लोग जो है लाइक करेंगे और जो भी चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर से ऑन कर लीजिए, क्योंकि ऐसा ही बेहतरीन अपडेट और भी पैरामेडिकल से रिलेटेड हम आपको देते रहेंगे। अगर किसी तरह का आपको प्रॉब्लम है तो आप हमें ज़रूर कमेंट करिएगा, हम आपको हंड्रेड परसेंट हेल्प करेंगे। कुछ भी आपको पूछना है आप हमसे पूछ सकते हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।